नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। इसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने फ्रांसीसियों का भारत में आगमन पढ़ा था। आज के इस वीडियो में हम अंग्रेज फ्रांसीसी संघर्ष कर्नाटक का युद्ध पढ़ेंगे। अंग्रेज फ्रांसीसी संघर्ष कर्नाटक का युद्ध पढ़ेंगे। हम लोग जानते हैं कि फ्रांसीसी और अंग्रेज दोनों भारत में व्यापार के उद्देश्य से आए और अपनी अपनी कंपनियाँ स्थापित करके, फैक्ट्री स्थापित करके अपने व्यापार को बढ़ावा दे रहे हैं। इसी क्रम में जो है अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच संघर्ष शुरू हो जाता है और वो संघर्ष जो है अंत में परिणाम होता है किसका? कर्नाटक के युद्ध का। अंत में ये कर्नाटक के युद्ध का परिणाम होता है और कर्नाटक में तीन मुख्य रूप से युद्ध होते हैं। तीनों को हम देखेंगे। आज हम पहले बात करते हैं कर्नाटक के प्रथम युद्ध। इसका टाइम पीरियड सन 1746 से 48 तक है। ये जो कर्नाटक का प्रथम युद्ध था ये ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्ध से प्रभावित था। अभी ऑस्ट्रिया का क्या मामला था, आइए देखते हैं। ये हमने यूरोप का मैप बनाया हुआ है। इसमें तीन ऐसे देश हैं जिनको हमने लाल रंग से कलर किया हुआ। इन्हीं तीनों के बीच की बात है। ये ऑस्ट्रिया है, ये फ्रांस है, फ्रांसीसी भी भारत में है, ये फ्रांस है और ये यूके यूनाइटेड किंगडम ब्रिटेन या अंग्रेजों का क्षेत्र है। इन्हीं तीनों के बीच की बात है। अंग्रेज और फ्रांसीसी दोनों भारत में हैं और इस ऑस्ट्रिया के लिए अंग्रेज और फ्रांसीसी दोनों यूरोप में भी लड़ रहे हैं। इस ऑस्ट्रिया के लिए अंग्रेज और फ्रांसीसी दोनों यूरोप में भी लड़ रहे हैं। कारण क्या है कि यहाँ ऑस्ट्रिया के जो सम्राट थे, जो शासक थे, जो सम्राट थे उनका नाम था चार्ल्स सिक्स, चार्ल्स सिक्स, और इनके पुत्र नहीं थे, इनके पुत्र नहीं थे। पुत्र ना होने के कारण इन्होंने अपना राज जो है पुत्री को सौंपना चाहा। इन्होंने अपना राज पुत्री को सौंपना चाहा, जिसका विरोध यूरोप के कुछ देश कर रहे थे। इसमें मुख्य भूमिका थी फ्रांस और यूके यानी अंग्रेजों की। तो इन्होंने जो है अपना राज जो है या अपना जो है सत्ता किसको सौंप दिया? इनकी पुत्री थी, नाम था मेरिया थेरिसा या मेरिया थ्रीजा भी लिखा होता है, थ्रीजा। इनको सौंप दिया, इनको शासक बना दिया। शासक तो ये बन गई, लेकिन इनकी सैन्य शक्ति यानी सेना बहुत कमजोर हो गई। इन्होंने सेना पर ना बल दे करके उत्तराधिकार पर बल दिया, अपनी पुत्री मेरिया थ्रीजा को शासक बना दिया।
इसके कारण फ्रांस और ब्रिटेन जो है दोनों इनकी कमजोर शक्ति को देखते हुए इनको हथियाना चाहते थे, ऑस्ट्रिया को हथियाना चाहते थे। इसी मुद्दे पर युद्ध चल रहा था यूरोप में फ्रांस और अंग्रेजों के बीच, यानी फ्रांसीसी और अंग्रेजों के बीच जो है इसी मुद्दे पर यूरोप में युद्ध चल रहा था। उसी की भड़ास निकालने के लिए ही भारत में युद्ध की जो है पृष्ठभूमि तैयार हुई और मुद्दा बनाया गया, राजनीतिक मुद्दा, व्यापारिक मुद्दा। मेन चीज वहीं से शुरू थी, यूरोप से ही, और दोनों भारत में भी थे, आ गए थे, और दोनों में एक दूसरे की प्रतिद्वंदिता थी व्यापार को लेकर के, और यहाँ जो है ऑस्ट्रिया को लेकर के एक दूसरे में विरोध था। इस विरोध का कारण जो है बना कर्नाटक का प्रथम युद्ध। कर्नाटक का प्रथम युद्ध देखते हैं कर्नाटक का प्रथम युद्ध कैसे हुआ। तो कर्नाटक के प्रथम युद्ध की शुरुआत अंग्रेजों द्वारा की गई। कर्नाटक के प्रथम युद्ध की शुरुआत अंग्रेजों द्वारा की गई। अंग्रेज का एक नेवी ऑफिसर था एडमिरल बर्नेट। एडमिरल बर्नेट, इसने क्या किया, इसने कुछ फ्रांसीसी जलपोतों को फ्रांसीसी जलपोतों को पकड़कर अपने अधिकार में ले लिया। फ्रांसीसी जलपोत को पकड़कर अपने अधिकार में ले लिया। इस समय फ्रांसीसी गवर्नर था डुप्ले। डुप्ले ने जो है कर्नाटक के नवाब से सहायता मांगी और कहा कि नवाब साहब हमारे जलपोत जो है अंग्रेजों द्वारा पकड़ लिए गए हैं, आप हमें सुरक्षा दीजिए, आप यहाँ के नवाब हैं। लेकिन नवाब ने क्या किया, इनकी बात पर ध्यान नहीं दिया। नवाब जो है डुप्ले की बात पर ध्यान नहीं दिया। तो डुप्ले ने जो है मॉरिशस, मॉरिशस के गवर्नर से सहायता मांगी। मॉरिशस के गवर्नर से क्या मांगा, सहायता। आप लोगों को पता होना चाहिए कि 1721 में फ्रांसीसियों ने मॉरिशस पर अधिकार कर लिया था, यानी फ्रांस का ही क्षेत्र था मॉरिशस, और यहाँ का जो गवर्नर था वो भी फ्रांसीसी था। यहाँ का जो गवर्नर था वो भी फ्रांसीसी था। मॉरिशस के गवर्नर का नाम था बुर्डोने। बुर्डोने जो, जो क्या किया, ये इसने 3000 सैनिक भेजे। 3000 सैनिक भेजकर जो है अंग्रेजों द्वारा जो अधिकार किया गया था एक क्षेत्र मद्रास, अंग्रेजों द्वारा अधिकृत क्षेत्र मद्रास को जो है इसने अपने अधिकार में ले लिया। अंग्रेजों द्वारा अधिकृत क्षेत्र मद्रास को अपने अधिकार में ले लिया और अंग्रेजों से फिरौती की। अंग्रेजों से फिरौती की। किसने फिरौती की? ये जो मॉरिशस का गवर्नर था बुर्डोने ने।
देखते हैं, इन्होंने कहा अंग्रेजों से कि ऐसा है भैया कि हम तो आपसे मद्रास को जीत गए हैं, लेकिन हम वापस कर देंगे, उसके लिए एक कंडीशन है, आप जो है हमें चालीस हजार पाउंड दे दीजिए, हम आपको मद्रास दे देंगे। अंग्रेज जो है चालीस हजार पाउंड देने को तैयार हो गए। अंग्रेजों ने इस पे सहमति जताई और चालीस हजार पाउंड देकर मद्रास को वापस ले लिया। लेकिन डुप्ले, डुप्ले ने क्या किया कि जैसे फ्रांसीसी गवर्नर भारत से गया, डुप्ले ने फिर से जो है मद्रास को जीत लिया, फिर से मद्रास को अपने अधिकार में ले लिया। अब अंग्रेज परेशान हो गए कि हमने चालीस हजार पाउंड भी दिया और फिर से हमारे हाथ से मद्रास भी चला गया। ये गए तुरंत कर्नाटक के नवाब के पास और नवाब से कहा कि ऐसा है, हमसे बातें हुई थी लेकिन फिर से जो है हमसे मद्रास ले लिया गया। तो नवाब ने इनकी बात को ध्यान से सुना, इस पे कुछ गौर भी किया, लेकिन इसी बीच डुप्ले ने जो है एक कूटनीतिक चाल चली। कूटनीतिक चाल ये चली कि नवाब साहब से कहा कि आप परेशान मत होइए, हमारा साथ दीजिए, हम आपको जो है मद्रास, हम आपको मद्रास दे देंगे। तो नवाब को ये बात बहुत अच्छी नहीं लगी कि यार हमको अकेल देने आ रहा है ये। नवाब को ये बात अच्छी नहीं लगी और नवाब जो है इसका विरोध किए और थोड़ा बहुत अंग्रेजों ने भी नवाब के कान भर दिए थे कि कहा कि जो है ये आपको लालच दे रहा है, ये कर रहा, वो कर रहा, तमाम प्रकार की बातें बना करके जो है नवाब के कान को भर दिए। और डुप्ले और नवाब में थोड़ा सा मतभेद हो गया और फिर से एक छोटे से युद्ध की पृष्ठभूमि तैयार हो गई। इस युद्ध का नाम था सेंट थोमे का युद्ध। क्या कहा जाता है इसको? सेंट थोमे का युद्ध। यह युद्ध 1748 में हुआ। किनके किनके बीच में हुआ? कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन, अनवरुद्दीन तथा फ्रांसीसियों के मध्य, फ्रांसीसियों के मध्य लड़ा गया। अनवरुद्दीन की दस हजार सेना थी और फ्रांसीसियों की लगभग एक हजार सेना थी। फिर भी जो है फ्रांसीसियों ने इस युद्ध में विजय प्राप्त की। फ्रांसीसियों ने इस युद्ध में विजय प्राप्त की। लेकिन इसी बीच क्या हुआ, इसी बीच यूरोप में जो ऑस्ट्रिया वाला मैटर चल रहा था, ऑस्ट्रिया वाले मैटर पे संधि हो गई। ऑस्ट्रिया वाले मैटर पे संधि हो गई। संधि का नाम था यक्स ला सापेल की संधि।
कब हुई? 1748 में। यक्स ला सापेल की संधि हुई और दोनों देशों के गृह राज्य सरकारों द्वारा ये निर्देश जारी किया कि आप लोग वहां का झगड़ा बंद कर दीजिए। और भारत में इसी संधि के कारण अंग्रेज फ्रांसीसी संघर्ष जो है, कर्नाटक का प्रथम युद्ध जो है समाप्त कर दिया गया। और इस संधि में यह हुआ कि फ्रांस जो है, फ्रांस या फ्रांसीसी जो है, अंग्रेजों को अंग्रेजों को मद्रास वापस कर दें और अंग्रेज क्या करें, इनके जो है जलपोतों को वापस कर दें, जलपोतों को वापस कर दें और फ्रांसीसियों को जो है अमेरिका का एक स्थान था लुई, अमेरिका का एक स्थान था लुई, ये जो है दे दिया गया। यूरोप के युद्ध का परिणाम था ये लुई। लुई जो है फ्रांसीसियों को मिल गया, अंग्रेजों को भारत में मद्रास मिल गया और फ्रांसीसियों को उनके जलपोत वापस कर दिए गए। और ये कहा गया कि अब जो है फ्रांसीसी अंग्रेज एक दूसरे के जलपोत पर अधिकार नहीं करेंगे। इस प्रकार जो है कर्नाटक का प्रथम युद्ध समाप्त हुआ। अब इसके आगे हम देखेंगे कर्नाटक के द्वितीय युद्ध के बारे में। आइए देखते हैं कर्नाटक का द्वितीय युद्ध। कर्नाटक के द्वितीय युद्ध का जो मुख्य कारण था वो था उत्तराधिकार। कर्नाटक का द्वितीय युद्ध उत्तराधिकार के लिए लड़ा जाता है। कर्नाटक का द्वितीय युद्ध, कर्नाटक का द्वितीय युद्ध टाइम पीरियड क्या है? सत्रह सौ उनचास से चौवन। मेन क्या कारण क्या है? उत्तराधिकार। उत्तराधिकार मेन कारण है उत्तराधिकार। उत्तराधिकार दो क्षेत्रों के उत्तराधिकार के लिए है। वो कौन कौन से क्षेत्र हैं? पहला क्षेत्र है हैदराबाद, हैदराबाद और दूसरा कर्नाटक। कर्नाटक। हैदराबाद में वर्तमान में गद्दी पर कौन है? हैदराबाद में वर्तमान में गद्दी पर है नासिर जंग, नासिर जंग। और कर्नाटक में वर्तमान में गद्दी पर कौन है? अनवरुद्दीन, अनवरुद्दीन, अनवरुद्दीन। हैदराबाद में वर्तमान में नवाब की गद्दी गद्दी पर नासिर जंग और कर्नाटक में वर्तमान में नवाब की गद्दी पर अनवरुद्दीन। इनके एक विरोधी नासिर जंग के विरोधी, नासिर जंग के विरोधी नासिर जंग के रिश्तेदार ही थे। क्या नाम था? मुजफ्फर जंग, मुजफ्फर जंग। और कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन के विरोधी चंदा साहब, मुजफ्फर जंग नासिर जंग से हैदराबाद हथियाना चाहता था, चंदा साहब अनवरुद्दीन से कर्नाटक हथियाना चाहते थे। दोनों के बीच युद्ध की स्थिति बनी हुई थी। इसी में विदेशी शक्तियां यानी फ्रांसीसी और अंग्रेज इंटरफेयर कर गए। फ्रांसीसी, इसमें सबसे पहले डुप्ले, डुप्ले जो कि फ्रांस का गवर्नर था या फ्रांसीसी गवर्नर था, इसने जो है मुजफ्फर जंग और चंदा साहब का साथ देने का वादा किया। इसने कहा आप लड़िए, हम आप दोनों का साथ देंगे। यानी जो दोनों वर्तमान नवाब के विरोधी हैं, एक मुजफ्फर जंग दूसरे चंदा साहब, इसका साथ कौन दे रहा है? डुप्ले, जो कि क्या है? फ्रांसीसी है, जो कि फ्रांसीसी है। अच्छा, इधर जब ये बात अंग्रेजों को पता चली तो इसने भी किसको सपोर्ट किया? जो दोनों वर्तमान में नवाब की गद्दी पर हैं। कौन? अनवरुद्दीन और नासिर जंग। इनका सपोर्ट कौन कर रहा? अंग्रेज। अंग्रेज इस समय अंग्रेज का गवर्नर कौन है? लॉर्ड क्लाइव है। अंग्रेज का गवर्नर लॉर्ड क्लाइव है। इस कारण से जो है लॉर्ड क्लाइव और ये डुप्ले दोनों आमने सामने आ गए और दोनों के बीच में युद्ध की स्थिति बन गई। दोनों के बीच में युद्ध की स्थिति बनी। और इसके बाद अंबूर, अंबूर नामक स्थान पर एक युद्ध लड़ा गया जिसे अंबूर युद्ध कहते हैं। यह युद्ध सत्रह सौ उनचास में, सत्रह सौ उनचास में लड़ा गया। इस युद्ध का परिणाम क्या होता है? चंदा साहब, मुजफ्फर जंग और डुप्ले की संयुक्त सेना मिलकर अनवरुद्दीन की हत्या कर देती। जो कर्नाटक का नवाब था अनवरुद्दीन, उसकी क्या हो जाती है? हत्या हो जाती है। और इसका पुत्र जो है, जिसका नाम था मोहम्मद अली, ये भागकर त्रिचनापल्ली नामक स्थान पर शरण ले लेता है। और इसकी हत्या होने के बाद गद्दी खाली हो जाती है। मोहम्मद अली भाग जाता है तो गद्दी खाली हो जाएगी, स्वाभाविक बात है। और चंदा साहब को, चंदा साहब को कर्नाटक का नवाब बना दिया जाता है। चंदा साहब को कर्नाटक का नवाब बना दिया जाता है। लेकिन चंदा साहब को संतुष्टि नहीं होती। ये सोचते हैं कि हम तिरुचनापल्ली जाकर के मोहम्मद अली को भी खत्म कर दें। तिरुचनापल्ली जाकर मोहम्मद अली को भी खत्म कर दें। ये तिरुचनापल्ली के लिए चले जाते हैं। इसको जाते हैं मोहम्मद अली को मारने के लिए और इसी का फायदा उठाते हैं अंग्रेज। अंग्रेज जब क्या करते हैं, सत्रह सौ इक्यावन में, सत्रह सौ इक्यावन में नासिर जंग की सहायता से, नासिर जंग की सहायता से जो कर्नाटक की राजधानी थी उस समय अकार्ट, अकार्ट को घेरा, इन्होंने अकार्ट को घेर लिया और इस तरीके से अंग्रेज फ्रांसीसी संघर्ष कंटिन्यूअस चलता रहा। लेकिन इसी बीच में एक संधि हो गई, इसी बीच में एक संधि हो गई।
जिसे हम पांडिचेरी की संधि कहते हैं। जिसे हम क्या कहते हैं? पांडिचेरी की संधि कहते हैं। संधि कब हुई? सत्रह सौ चौवन पचपन में। इस संधि में क्या हुआ कि यह कहा गया कि अंग्रेज़ व फ्रांसीसी, अंग्रेज़ व फ्रांसीसी दोनों जो है किसी उत्तराधिकार के युद्ध में अब हस्तक्षेप नहीं करेंगे, किसी उत्तराधिकार के युद्ध में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। और डुप्ले को डुप्ले को फ्रांस बुला लिया गया, डुप्ले को फ्रांस बुला लिया गया। इस तरह से पंडिचेरी के संधि के बाद कर्नाटक का द्वितीय युद्ध समाप्त होता है, कर्नाटक का द्वितीय युद्ध समाप्त हो जाता है। इसके बाद शुरू होता है कर्नाटक का तृतीय युद्ध। तो आइए हम देखते हैं कर्नाटक का तृतीय युद्ध क्या था। जिस प्रकार कर्नाटक का प्रथम युद्ध यूरोप से प्रभावित था, उसी प्रकार तृतीय युद्ध भी यूरोप से प्रभावित था। देखते हैं कर्नाटक का तृतीय युद्ध कब से कब तक चला? सत्रह सौ छप्पन से तिरसठ तक, सत्रह सौ छप्पन से तिरसठ तक। ये जो है ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया और प्रिसा, ऑस्ट्रिया और प्रिसा के संघर्षों का जो है प्रभाव इस पर पड़ा। जो यूरोप में ऑस्ट्रिया और प्रिसा के बीच संघर्ष चलता चल रहा था उसका प्रभाव पड़ा। यह सप्तवर्षीय युद्ध का भी इस पर काफी प्रभाव पड़ा। इस युद्ध में क्या हुआ कि उन्नीस सौ, सॉरी, सत्रह सौ साठ में अंग्रेजों ने, सत्रह सौ साठ में अंग्रेजों ने वांडीवासा के युद्ध में, वांडीवासा के युद्ध में फ्रांसीसियों को हरा दिया और इसके बाद जो है एक संधि हुई। फ्रांसीसियों को हरा दिया, इसके बाद एक संधि हुई जिसे हम बोलते हैं पेरिस की संधि, जिसे हम क्या कहते हैं? पेरिस की संधि। और इस संधि के अनुसार जो है ये कहा गया, पेरिस संधि में क्या कहा गया? पेरिस संधि में कहा गया कि फ्रांसीसी, फ्रांसीसी भारत में सेना नहीं रखेंगे, फ्रांसीसी भारत में सेना नहीं रखेंगे। और जब फ्रांसीसी भारत में सेना नहीं रखेंगे तो अंग्रेज एक छत्र छाया में व्यापार करते रहेंगे। इस प्रकार फ्रांसीसी धीरे-धीरे भारत से चले गए और अंग्रेज एक छत्र छाया में भारत में व्यापार और शासन करते रहे। तो हम उम्मीद करते हैं तीनों युद्ध आपको समझ में आया होगा। ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सपोर्ट करते रहिए। Thanks for watching.